भारत और केनेडा आग जिस तलकी भरे मोड पर आमने सामने आखडे हैं उसका इतिहास बहुत पहले ही शुरू हो चुका था दरसल असी के दशक में खालिस्तानी आतंकियों की कनडा में बढ़ती गतिविदी से आगा करते हुए भारत ने कुछ आतंकियों को भारत को सौपने की बात कही थी इन आतंकियों में तलविंदर सिंग पर मार भी शामिल था और केनेडा के ततकालीन प्रधान मंत्री ने तलविंदर को भारत को नहीं सौपा और फिर 1985 में तलविंदर ने एर इंडिया के एक विमान पर बम विस्पोर्ट कर दिया जिसमें कनेडा के ही 268 व्यक्ति मारे गए भारत की चेतावनियों को नजर अंदास करके कनेडा ने आ एक आतंकी हरदीब सिंग निजर को लेकर कनेडा ने जो बवाल काटा है वो आज दुनिया के सामने है। केनेड़ा के प्रधान मंत्री जस्टिन टूडो ने अपने देश की संसद में एक बयान में कहा कि इस साल जून में हुई हरदीप सिंग निजर की हत्या में भारत का हाथ होने के विश्वसनी आरोप है। और फिर कनेड़ाई प्रधान मंत्री टूडो के आरोप को सिरे से खारिश करते हुए भारत सरकार ने निजर की हत्या में अपना हाथ होने से साफ इनकार किया। प्रधान मंत्री टूडो के बयान के बाद ओटावा में शीर्श भारतिय डिप्लोमेट पवन कुमार राय को निश्काशित कर दिया। और 1997 बेंच के पंजाब केडर के IPS अफसर हैं। और वर्तमान में केनेडा में भारतिय खूफिया एजेंसी रिसर्च और एनालिसिस वेंग्याने की रौ में स्टेशन प्रमुक के रूप में तैनात थे। भारतिय खूफिया अधिकारी के निश्काशन की केनेडा की सारवजनिक घोषना को दुरलब मामले के रूप में देखा जा रहा है। क्योंकि ऐसे मुद्दे को आम तोर पर विवेक पूर्ण तरीके से संभाला जाता है। केनेडा की कारवाही का जवाब भारत ने उसी की भाषा में दिया। विदेश मंत्राले ने नई दिल्ले स्थित केनेडाई उच्चा युक्त कैमरून मैके को तलब किया। M.E.A. ने मैके को केनेडा सरकार की कारवाही की प्रतिक्रिया के रूप में भारत सरकार के जवाब से अफगत कराया और एक सीनियर डिपलोमेट को निश्काषित करने का फैसला किया भारतिय विदेश मंत्राले की ओर से उस केनेडाई डिप्लोमेट को देश छोड़ने के लिए पांच दिन का समय दिया गया भारत के जैसे को तैसे की भाषा में जवाब देने के बाद केनेडाई प्रधान मंतरी जस्टिन टूडो के तेवर नरम पड़ गये न्यूज एजिन्सी की रिपोर्ट्स की माने तो प्रधान मंतरी जस्टिन टूडो ने मंगलवार को कहा कि केनेडा एक सिक अलगाववादी नेता की हत्या से भारतिय एजिन्टों के जुड़े होने का सुझाव देकर उसको उकसाने की कोशिश नहीं कर रहा है लेकिन ओटावा चाहता है कि नई दिल्ली इस मुद्धे को ठीक से एड्रेस करे उन्होंने भारत सरकार को इस मामले को बेहत गंबीरता से लेने की ज़रुत है हम सिर्फ इतना ही कर रहे हैं हम भारत को उकसा नहीं रहे या इसे आगे बढ़ाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं रिष्टों में करवाहट के बीच केनेडा सरकार ने मंगलवार को भारत में अपने नागरिकों के लिए एक ट्रेवल एडवाईजरी जारी की इसमें भारत की यात्रा करने वाले या फिर भारत में रह रहे केनेडाई नागरिकों को जम्बु कश्मीर और नौर्थ इस्ट के राजियों में नहीं जाने की सलहा दी गई केनेडा ने एडवाईजरी में अपने नागरिकों को सलहा देते हुए कहा हम भारत में अपने नागरिकों को सूचित कर रहे हैं कि आप रत्याशित सुरक्षा हालातों की कारण वो जम्बू कश्मीर और उत्तर पूर्व के राजियों की यात्रा करने से बचे यहां आतंकवाद, उग्रवाद, अशांती और अपहरन का खत्रा है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो G20 शिखर संबीलन के दोरान राश्ट्रे सुरक्षा सलहकार अजीत डोभाल ने अपने ऑस्ट्रेलियाई, यूके और केनेडाई समकक्षों से उनके संबंदित देशों में सिक कटरवाद के उद्य और भारतिय संपत्यों और हिंदू धार्म की बढ़ती सक्रियता और यहां हिंदू धार्मिक इस्थलों पर हमले का मुद्दा उठाया था भारत के विदेश मंत्राले ने कैनेडाई उच्चायुक्त कैमरून मैके से कहा ये कदम हमारे आंतरिक मामलों में कैनेडाई डिप्लोमेट के हस्तक्षेप और भारत विरोधी गती वीदियो में उनकी सनलिप्तता को लेकर हिंदूस्तान की बढ़ती चिंता को दर्शाता है हम आपको आपकी जानकारी के लिए बता दे कि हरदीप सिंग निजर को भारत की सुरक्षा एजेंसियों ने भगोडा और आतंक वादी घोशित कर रखा था राश्ट्रिय से अलग होकर बने हुए हैं एक स्वतंत्र सिख राज्य के प्रति सानुभूती रखते हैं 1980 और 1990 के दशक के सिख विद्रोह में लगभग 30,000 लोग मारे गए और 1985 में केनेडा से भारत आ रहे एर इंडिया बोइंग 747 पर बंबारी के लिए सिख आतंकवादियों को दोशी ठेहराया गया था जिसमें फ्लाइट में ट्रेवल कर रहे सभी 329 लोग मारे गए थे कैनेडा में 14-18 लाग भारतिय मूल के लोग रहते हैं भारत में पंजाब के अलावा कैनेडा में सबसे जादा सिख रहते हैं इसलिए जब G20 समिट में हिस्सा लेने के लिए कैनेडाई प्रधान मंतरी जस्टिन टूडो भारत आये थे तो उनकी PM मोदी से मुलकात में ये मुद्दा भी उठा था जानकारों ने कहा कि दोनों नेताओं की मुलकात तनाफपूर्ण रही थी इस बैठक के बाद भारत सरकार की ओर से जारी बयान में कहा गया था कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने कैनेडा में भारत विरोधी गति वीडियो पर काबू पाने के लिए वहां की सरकार की ओर से जरूरी कदम नहीं उठाने का आरोप लगाया था इस मुद्धे पर अपनी नाराजगी भी जाहिर की थी हाली में हरदीब सिंग निजर तीसरा ऐसा खालिस्तान समर्टक नेता था जिसकी मौत हुई इसी साल जून महिने में ही बिटेइन में अफ्तार सिंग खांडा भी बर्मिंगम में रहस में परिस्थित्यों में मूरथ फालिस्तान लिब्रेशन फोर्स का मुखिया था लाहोर में भी परमजीत सिंग पंझवार की हत्या कर दी गए थी परमजीत को भारत सरकार ने आतंक वादी घोशित किया हुआ था हरदीब सिंग निजर की इसी साल कैनेडा के बिटिश कोलंबिया में एक गुरुद्वारे के बाहर गोली मार कर हत्या कर दी गई थी भारत और केनडा के संबंदों में तनाव की बीच मंगलवार को नई दिल्ली में केनडा उच्चायोग की सुरक्षा बढ़ा दी गई केनडाई उच्चायोग के बाहर केंद्री रिजर्व पुलिस और दिल्ली पुलिस के कई कर्मियों को तैनात किया गया था तो वही गुरुवार को वाइट हाउस में पत्रकारों से बात करते हुए अमेरिका के राश्ट्रे सुरक्षा सलहकार जैक सुलिवन ने सक्त लहजे में कहा कि अमेरिका अपने बुनियादी सिध्धानतों के लिए खड़ा रहेगा चाहे इससे कोई भी दिशा प्रभावित हो सुलिवन ने पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा ये हमारे लिए चिंता का विशे है ये एक ऐसा मामला है जिसे हमने गंभीरता से लिया है मामला ऐसा है कि हम इस पर काम करना जारी रखेंगे और किसी देश की परवा किये बिना हम ऐसा करेंगे इस तरह के कामों के क्योंकि मामले की जाच और राजनाइक प्रक्रिया को वो आगे बढ़ा रहा है। इससे पहले एक प्रेस ब्रीफिंग में सुलिवान ने कहा था कि अमेरिका केनेडा में एक हत्या में भारत सरकार के एजेंटों के बीच संभावित लिंग को लेकर बहुत जादा चिंतित है। जो जाच का पूरा समर्थन करता है अपरादियो को नियाय के कड़ घरे में लाना चाहता है और अमेरिका दोनों सरकारों के संपर्क में है। जैसे ही हमने केनेडाई पी-एम से आरोपों के बारे में सुना हमने सामने आकर इस आरोप पर अपनी चिंता व्यक्त की। वास्त अमेरिका के इस बयान के बाद भारत और अमेरिका के रिष्टे के बीच दरार पड़ सकती है। इस पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट कर जरूर बताएए। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हूँ तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल ख